आप सभी ने कभी शब्द samay yatra या time travel के बारे में सुना होगा, तो मन में यह सवाल जरूर आया होगा कि क्या मनुष्य इस संसार में समय की सीमाओं को पार कर भूत और भविष्य में यात्रा कर सकता है? क्या समय यात्रा संभव है? और यदि यह वास्तव में संभव है तो आप समय यात्रा के माध्यम से अतीत के किस समय में जाना चाहेंगे? इन सवालों के जवाब तो शायद कभी किसी के पास नहीं है, लेकिन हम आपको इस वीडियो में 5 ऐसी सच्ची samay yatra की घटनाओं के बारे में बताएंगे जो कहीं ना कहीं समय यात्रा सच में होती है, ये साबित करने का काम करती है। आज तक इन घटनाओं को जिन्होंने भी सुना वे पूरी तरह से हैरान रह गए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। 400 साल पुराने मकबरे में मिली स्विस घड़ी सन 2008। जब शोधकर्ता ने सन 2008 में 400 साल बाद दक्षिणी चीन के शांक्सी में मिंग राजवंश से संबंधित एक अछूते चीनी मकबरे को खोला गया, तब कुछ धातु के साथ मिट्टी और चट्टान से घिरी एक अंगूठी के आकार की घड़ी मिली, जिसमें 10:06 पर टाइम रुका हुआ था और उसके पीछे स्विस शब्द लिखा हुआ था, जिसका मतलब कि वह घड़ी स्विट्जरलैंड में बनाई गई थी। Number 2, time traveller mummy. Mongolia के अल्ताई पहाड़ों में 10 फीट गहरी गुफा में शोधकर्ताओं को 1500 साल पुरानी एक मम्मी मिली जो कि बिल्कुल भी अलग थी, क्योंकि उसने पैरों में जूते पहने हुए थे जो कि आज के मॉडर्न जमाने के थे। तो उसे वक्त जूते की यह कारीगरी अस्तित्व में ही नहीं थी। तो फिर मम्मी के पैरों में ये जूते कहां से आए, यह आज भी वैज्ञानिकों के लिए एक बड़ा रहस्य बना है। सर विक्टर गॉडार्ड की भविष्य की उड़ान सन 1935। ये घटना सन 1935 की है, जब विक्टर गोडार्ड अपने विमान से यात्रा के लिए निकले और स्कॉटलैंड से होते हुए अपनी शहर जा रहे थे, तब उन्होंने अलग रास्ते पर जाने का निर्णय लिया जो एडिनबर्ग के शहर से करीब था। मगर कुछ समय बाद उसके आसपास का मौसम अचानक बिगड़ गया और उनका हवाई जहाज अनियंत्रित हो गया। कुछ ही समय बाद जब मौसम साफ हुआ तो विक्टर गोडार्ड ने देखा कि वह एक अलग ही एयरपोर्ट पे आ गए जो देखने में बहुत आधुनिक दिख रहा था। ये सब देखकर वह घबरा गए क्योंकि उनका तो एयरपोर्ट बंद पड़ा था और यह पूरा कार्यरत था। विक्टर गोडार्ड ने वहां और भी कुछ देखा, जैसे कि उनका खराब हुआ रनवे बिल्कुल नया था, वहां 4 पीले रंग के आधुनिक विमान मौजूद थे और मॉडर्न ब्लू ड्रेस में एयरपोर्ट के कर्मचारी दिख रहे थे। ये सब देखकर वह घबरा गए और उन्होंने अपना विमान इस जगह पर नहीं उतरा बल्कि वापस मोड़ लिया। और फिर वह उसके बारे में सोच ही रहे थे कि कुछ ही समय में उन्हें दोबारा तूफान का सामना करना पड़ा और एक बार फिर वह रास्ता भटक गए। मगर तूफान शांत होने के बाद वह किसी तरह अपने शहर पहुंचे।
अपने शहर पहुंचने के बाद उन्होंने पूरी घटना बताई, पर उन पर किसी ने विश्वास नहीं किया। पर 4 साल बाद उस एयरपोर्ट का नया रनवे बनाया गया। इसके साथ एयरपोर्ट कर्मचारियों के यूनिफॉर्म का रंग नीला रखा था और तो और वहां पीले रंग के एडवांस प्लेन भी बनाए थे। इसका मतलब कि sir Victor Goddard time travel करके समय में 4 साल आगे गए और उन्होंने भविष्य की नई दुनिया देखी।
रूडोल्फ फेंस की time travel घटना सन 1951। ये time travel की घटना जून 1951 की है, जब रात 11 से 11:30 के बीच न्यूयॉर्क टाइम स्क्वायर के सामने एक आदमी अचानक प्रकट होता है। उस व्यक्ति की उम्र 25 से 30 के बीच थी, जिसे देख आसपास के पूरे लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं, क्योंकि वह आदमी अचानक रोड के बीच प्रकट होता है और उसने 1800 सदी के कपड़े पहने थे और वह भी आसपास माहौल देखकर घबरा जाता है, जैसे कि वह किसी दूसरी दुनिया में आया हो। घबराहट के बीच वह कुछ समझ पाए तभी एक तेजी टैक्सी से उसकी मौत हो जाती है। फिर उसकी बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दाघर ले जाया गया। जब उसके सभी चीजों की तलाशी ली गई तब उसके पास तांबे का एक टोकन था, घोड़े के तबेले का बिल, एक खत था जिस पर 1876 का स्टैंप लगा था, एक बिजनेस कार्ड था जिस पर रूडोल्फ फेंस नाम लिखा था और $70 के पुराने नोट मिले जो एकदम नए लग रहे थे। उस व्यक्ति के पास और भी कुछ चीजें मिली जो पुराने जमाने की थी, पर वह बिल्कुल नई लग रही थी। न्यूयॉर्क पुलिस इन चीजों को देखकर आश्चर्यचकित हुए, इसलिए उन्होंने इन सभी बातों को लेकर जांच पड़ताल की और जांच पड़ताल के बाद उन्हें उस व्यक्ति की पत्नी मिली जो बहुत बूढ़ी हो चुकी थी। वह बताती है कि रूडोल्फ फेंस सीनियर, ये रूडोल्फ फेंस जूनियर के पिता है, जो 29 साल की उम्र में 1876 में अचानक गायब हो गए थे। वह बताती है कि जब रूडोल्फ फेंस एक दिन शाम को वो सड़क पर घूमने गए, उसके बाद वह घर कभी वापस नहीं आए और ना ही उनको तब से किसी ने देखा, और इसकी पुलिस में शिकायत भी दर्ज की थी।